एक multiple building से एक आदमी नीचे गिर जाता है security guard तुर्ण मेहूल को call कर देता है मेहूल crime scene पे बहुत जाता है मेहूल नीचे काफी लोगों से पूछताच करता है लेकिन guard कहता है कि उसे अचानक किसी के गिरने की आवाज आई इसके अलावा उसे कुछ नहीं पता है तबी पास में खड़ा आदित्य मेहूल से कहता है सर मैं तो उस समय नीचे अपनी कार को साफ कर रहा था तो मैंने देखा ये आदमी 10th floor की बात गनी पर डांस कर रहा है और अचानक इसका balance भिगड गया और ये नीचे गिर गया मेहूल को आदित्य की बातों पर doubt होता है क्यो logical army मेहूल को आदित्य की बातों पर doubt क्यों हुआ सोचिये सोचिये 10th floor से गिरने के बाद बाद बादी तो तूट जानी चाहिए थी blood निकलना चाहिए था लेकिन बादी एकदम सही सलामत है और कोई blood भी नहीं निकल रहा है इसका मतलब वो आदमी इतने उपर से नहीं गिरा है आदित्य जूट बोल रहा है मेहूल आदित्य का collar पकड़ लेता है और उससे पूच्टाच करता है तो आदित्य धर जाता है और कहता है सर ये body first floor से गिरी थी और मिस्टर राज ने मुझे 10,000 रुपे देकर जूट पोलने के लिए कहा था मेहूल राज को पकड़ने के लिए first floor पर पहुच जाता है लेकिन वहाँ का scene देकर मेहूल सर्प्राइस हो जाता है राज आराम से बैठकर mango juice पी रहा था इसे तो अब तक भाग जाना चाहिए ता कुछ तो गरबर है मेहूल सीधा राज की बालकनी में जाता है तो उसे वहाँ पे एक clue मिल जाता है क्या clue मिला मेहूल को logical army त्यान से बालकनी को observe कीजिए नीचे पड़ी dead body में एक shirt का button missing था और ये देखिए वो परतल यहाँ पड़ा हुआ है राज खुद को cool दिखाने की कोशिश कर रहा है लेकिन इस सबूत के वज़े से वो पकड़ा जाता है में उसे जेल में डाल देता है चली अगली पहली देखते है ड्राकोन एक्सेस और इंड्यन आजर्मी के बीच में चंकर में firing शरू जाती है ऑंड्यन आर्मी एक-एक करके ड्राकोन एक्सेस के सारे लोगों को मार देती है सबसे लास्टे ड्राकोन एकसेस का एक sniper specialist भश जाता है लेकिन किसी भी इंडियन सोल्जर को उसकी exact location पता नहीं थी अगर कोई उसे देखने के लिए head उपर करेगा तो वो sniper specialist उसका सर पूरा देगा logical army क्या आप कोई idea सोच चकते हैं इंडियन army क्या कर सकती है सोचे सोचे सुभितार गगन सिंग अपना दिमाग लगाते है वो अपनी बंदूग के उपर अपना helmet रख देते है और दीर एसो से फत्तर के उपर लेके जाते है sniper specialist को लगता है कि वो soldier movement कर रहे है तो वो helmet को target करके firing करता है उसके firing करते ही इंडियन army को उसकी location समझ जाती है और जना दन फाइनिंग तको उसे मार देते है logical army इंडियन army के लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है चलिए अगली पहली देखते है city में एक बहुत बड़ा hacker आ गया था एक दिन उसने एक traffic signal को hack कर लिया मेउल के call करते ही hacker आदी मेउल को तीन picture send करता है इन में से एक traffic signal को उस hacker ने hack किया हुआ है logical army क्या आप तीनों signal को जहाँ से बता सकते है वो कौन सा signal है जिसे hacker ने hack किया होगा सोचिये सोचिये ये वाला signal hack हो गया है दो duration के signals एक टाइम पर green हो गये है ऐसा कैसे possible है ना तो accident हो सकता है में हुल वाके traffic inspector से बात करके traffic खुद manage करने के लिए कहता है तब तक hacker आदी ने उस hacker का पता लगा लिया था और में हुल को information पहुचा दी थी में हुल उस location पे बहुत जाता है लेकिन हापर बस एक गुड़ी और तीवी देख रही थी में हुल सीन को ध्यान से देखता है और समझ चाता है कि वो hacker कहाँ छुपा हुआ है रोजकरार भी क्या आप समझ पाए ध्यान से सीन को observe कीजिए बुड़ी दादी को ध्यान से देखिए उनके चेहरे पर एक भी जुड़्या नहीं है और नीचे देखिए सूस पेने हुए है वो बस बूड़ी होने का नाटक कर रही है मेहुल उसकी विगली कालता है तो वो एक लड़की थी जो सिगलस को हैक कर रही थी मेहुल उसे पकर लेता है चलिए अगली पहली देखते है बंटी और बबली तालाब में फिश पकड़ने जाते है दोनों मिलकर एक मिनिट में छे फिश पकड़ते है और पाँच मिनिट में थर्टी फिश लोजिकल आर्मी अब समझे अगर बबली पाँच मिनिट के लिए कही चला जाता है तो अकेले बंटी 5 मिनिट में कितनी फिश पकड़ पाएगा अच्छे से सोचना लॉजिकल आर्मी और इसका अंसर मुझे कमेंड करके बताना ध्यान से देखिए बंटी और बबली दोनों एक ही काटे से फिश पकड़ रहे है जब बंटी फिश पकड़ रहा था तो बबली आराम से एंजोई कर रहा था मतलब अगर एक चला भी जाए तो दूसरा 5 मिनिट में 30 फिश ही पकड़ेगा चलिए अगली पहली देखते है विवुर ट्रेन में ट्रैवल कर रहा है और ट्रेन स्टेशन पर रुक्य हुई थी तब ये अचानक एक चूर एक लीडी का मुबाइल जीनकर भाग जाता है विवुर तुरंट उसका पीछा करता है लेकिन बुक स्टॉल के पासा कर चूर कायव हो जाता है लोजिकल आर्मी क्या आप इस सीन को ध्यान से दिखके बता सकते है चूर कहां चुपा हुआ है अच्चे से सोचिये लोजिकल आर्मी तिर्फ दूसरे वाले बंदे को देखिए ये उल्टा न्यूस पेपर पढ़ रहा है मतलब इसने गाई गाई में न्यूस पेपर उल्टा पकड़ लिया मियूर उसका न्यूस के पर हटाता है तो वो वही चोड़ था मियूर उसे पकड़ कर पुलिस के हवाले कर देता है लेकिन ये क्या मियूर की ट्रेन चूट जाती है चलिए अगली पहली देखते है आर्मी कैम्प में एक जासूस गुस आता है ये बात कर्णल सक्सेना को पता चल जाती है लेकिन वो जासूस ने अपने कपरों के अंतर बम लगा रहा था अगर जासूस को ज़रा सा भी लगा कि वो पकड़े जाना वाला है तो वो ब्लास्ट कर सकता है कमल सक्सेना को समझ नहीं आ रहा था कि कौन सा आर्मी मैन जासूस है वो आर्मी कैम के 3 CCTV फोटेजिस को ध्यान से देखते है तो उन्हें एक बंदे पर डाउट आता है वो जिकर आर्मी क्या पर 3 फोटेजिस को देखके बता सकते है वो कौन सा आदमी है जिस पर करनल चक्सेना को डाउट आया, सोचे सोचे अन ड्यूटी आर्मी मैन अपनी कैप तो उतार सकता है लेकिन शर्ट ओपन नहीं रख सकता और उसकी शूस की लेज भी देखिये, पूरी खुली हुई है ऐसा कैसे पॉसिबल है? मतलब इसको आर्मी के रूल्स नहीं पता है यही वो जासूस होगा करनल चक्सेना सीक्रेटली मिशन प्लान करते है और उस आदमी को पकर लेते है चल यह, अगली पहली रखते है दो फ्रेंट्स नदी में स्विमिंग करने जाते है एक left direction में स्विम करने लगता है और एक right direction में दोनों को ध्यान से observe करो और मुझे बताओ कौन fast swim करेगा A या B A वाला पानी के direction में स्विम कर रहा है और B वाला opposite direction में कर रहा है क्योंकि B पानी के उल्टे direction में स्विम कर रहा है उसकी speed कम हो जाएगी मतलब एक इस बिट जादा होगी चलिए अगली पहली देखते हैं दिल्वे स्टिशन पर एक स्मगलर आने वाला था और ये बात मिहूल को पता चल जाती है मिहूल अपना लूप चेंज करके वहाँ बैठ जाता है पंदरा मिनिट बेट करने के बाद मिहूल समझ जाता है कि स्मगलर उसके पास ही बैठा हुआ है इन A, B, C को ध्यान से अब्ज़र्फ कीजे लॉजिकल आर्मी इनकी पहली और ये पंदरा मिनिट बात की फुटेज देखिए और मुझे बताईए कि वो कौन है आपका अंसर कमेंट करके बताए पहले वाले को ध्यान से देखिए वो पॉपकर्ण उठाता है मुँ में डालता भी नहीं है और वापस नीचे लेके आ जाता है और उसके बॉक्स में उतने ही पॉपकर्ण है जो पंदरा मिनिट पहले थे ऐसा कैसे पॉसिबल है ज़रूर वो कुछ करबड कर रहा है मेहुल उसके पास जाता है और उसे पकर लेता है चलिए अगले पहली देखने मेहुल न्यूयर पे बहुत सारे गरीब बच्चों को होटर में पार्टी देता है वेटा मेहुल को बताता है चारे पार्टी का खर्चा हो गया है 12,000 रुपए और आइसक्रीम का 1530 रुपए मेहुल तुरंत उपिया इसे 12,000 और 1530 रुपए पे करने लगता है लेकिन तब ही अचानक मेहुल को लगता है कि उससे पेमेंट में कुछ गरबड हो रही है मेहुल को 12,000 और 1530 रुपए खर्च करना था मेहुल ने उनको आमने सामने लिख दिया है तो वो हो गया है 12,000 और 1530 होगा मतलब वो हो जाएगा 13,530 रुपए मेहुल ये समझ जाता है तूरंद करेक्ट करता है और फ्रेश पेमेंट कर देता है